नमस्कार फ्रेंड स्वागत है आपका टेकृष्ण चैनल में जैसे कि मैं आज बात करने वाला हूँ CSC ओलंपियार के बारे में CSC ओलंपियार में कैसे रजिस्ट्रेशन करते हैं उसका पूरा डिटेल मैं आज आपको बताने वाला हूँ और उसमें CSC ओलंपियार को क्या फाइड़ा होगा वो भी मैं आज आपको बताने वाला हूँ इसमें आपको एक बच्ची का रजिस्ट्रेशन करने के लिए 30-40 रुपई का कमिशन भी मिल सकता है दोस्तों बहुत ही अच्छी सर्विस है जो CSC ने लांज की है इस वक्क आपको बहुत फाइड़ा होने वाला है उसका और वो CSC ओलंपियार की टेस्ट है देखते हैं हम उसमें लॉग लॉगिन कैसे करते हैं जैसे कि आप उपर देख सकते हैं CSC ओलंपियार यह मेरे साइड ओपन कर दिये जैसे कि आपको यहाँ पर बता हुआ है कि CSC वेलेग से कि कख्षा 3 से कख्षा 12 तक किसी भी शात्र का आप रजिस्टेशन ऑनलाइं टेस सकते हैं आप इसमें और काफी अच्छा कमिशन आप प्राप्त कर सकते हैं जैसे कि आपको डिखाई दे रहा है कि यहाँ पर सभी बच्चों की परिक्षया ली जाएगी वह जो एक्जाम होगी वह आउगस्ट के प्रेड में ली जा सकती है और उसका टाइन टेबल हम हमें CSC पर अवेलेबन मिल जाएगा और यहाँ पर होम पेज पर सारी इंफॉर्मेशन डी वह हैं आप उसे पड़ भी सकते हैं लोगिन याज आज वी यली पर क्लिक करना है आपको रेजिस्टर्शन करने के लिए और बार में कनेक्ट विट डिजिटल सेवा पर क्लिक कर देना है फिर आपको ऐसा इंटर्मेश कर क्लिक होगा तो इसे कट कर देना है जैसे कि आपको यह इंटर्फेस डिखाए दे रहा है हमने साइबर सीकुरेटी का भी यहां से ही रिजिस्टर्शन किया था तो यहां पर नीचे ओलंपियार डिक्क्रा हुआ आ रहा है तो यहां से क्लिक करना है यहां से आपको स्टूडेंट का नेम और सारी इंफॉर्मेशन डिटेल में भर देनी है सबसे पहले आपको पूरा नाम डाल देना है फिर उसके फादर का नाम डालना है और नीचे डेटवबर डालना है और उसका फोर नमबर डालना है मैं ऐसे ही आपको भरके को और खाली में पता चला है कि वियली को भी 30 और 40 रुपए तक कमिशन भी मिल सकता है डेफिनेटली मिलने ही वाला है आई थिंग आप इसमें जाड़ा से ज्यादा रेजिस्ट्रिशन कर सकते हैं और आपको कमिशन भी प्राप्त हो जाएगा जैसे कि मेरी मेल आईडी उपर डाली है और बाद में स्टेट सेलेक करना है बाद में हमारा डिस्टिक सेलेक करना है उसके बाद हम हमारा करंट अड्रेस डालेंगे नीचे आपका कोई आप आड्रेस डाल सकते हो और बाद में नीचे पिन कोड आप एड कर देंगे और स्टूडन का क्लास हमें एड कर देना है यहापर ग्रूप में वो डिवाइड हो गया है फिर आपको स्टूडन के स्कूल का नेम डाल देना है जो भी स्कूल हो उसका नेम आप इंटर कर देजिए उसके बाद हमें नीचे जो स्कूल के हेड है उनका मोबाइल नंबर भी इंटर करना करना पड़ता है तो इसलिए हम इंटर कर देंगे जैसे कि हमें पता चलता है कि वियले की जो कमिशन है वो पस 35 रुपीज कमिशन है और जो स्टूडन का फीज है रेजिस्टेशन करने का वो 125 रुपीज है आपको 35 रुपीज का कमिशन मिलना है तो हम आप ज्यादा से ज्यादा रेजिस्टेशन कर दवा सकते हैं और जो रेजिस्टेशन की लास्ट डेट है वो एक अगस्ट तक है यहाँ पर हम उसकी लैंग्विज भी हमारे हिसाब से ले सकते हैं उसके बाद हमें सब्मीट पर क्लिक करना है एक बार चेक कर लेंगे फॉर्म पूरी तरह से फिलप हुआ है क्या नहीं की आपको जो रेजिस्टेशन करना है स्टुडं के आनुसार करना है स्टुडं को जो लेंग्विज अच्य लगती ये वह लेंग्विज में स्टुडं ले सकता है इंग्लिश हो या इंग्लिश और हिंदी में भी लएक सब्सक्राइब और ऐसी तरह से आप रेजिस्टेशन कर सकते हैं काफी सिम्पल तरीक है दोस्तों और अपना कमिशन आप राप्त कर सकते हैं कि या पर और नीची इंपॉर्मेशन दी हुई है आप उसे पढ़ सकते हैं जो टेस्ट होने वाली है दोस्तो तो Tillफ का कमिशन प्राप्त करने के लिए आप ऑगस्ट से पहले स्टुडेंट का रेजिस्टेशन करवा लो दोस्तों यह रहा पूरा CSC ऑलम्पियार का रेजिस्टेशन दोस्तों इस वीडियो को लाज टक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों जैसे कि हमने आज यह वीडियो आपके लिए बनाई थी हमें जो कॉमेंट आ रहे थे कि CSC ऑलम्पियार टेस्ट के लिए रेजिस्टेशन का वीडियो बनाओ इसलिए हमने यह वीडियो आपके लिए बनाई और आपको ऐसे ही वीडियो प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और थैंक्स पर वाचिंग दोस्तों